तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर एट कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Promise. और ये एक अफसाना यानी कि कहानी है। देखिए, Promise टाइटल सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि इस कहानी में Promise से रिलेटेड कुछ स्टोरी होगा, यानी कि कहानी कुछ Promise से रिलेटेड ही होगी। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। Promise पर बेस्ड ये कहानी ही है, मतलब कि इसमें कोई किसी से Promise किया रहता है और वो Promise पूरा होता है कि नहीं, कि टूट जाता है। Promise का मतलब आप लोग जानते हैं वादा। कोई जो है ना, मतलब कि इस कहानी, इस टाइटल को सुनकर लग रहा है कि कोई किसी से Promise किया होगा, अब Promise मतलब वो वादा पूरा हुआ होगा या फिर नहीं हुआ होगा, इसी पर बेस्ड कहानी होगी। तो बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें एक औरत से Promise किया गया रहता है, उनके चारों बेटे जो है ना मिलकर Promise किए रहते हैं। क्या Promise किए रहते हैं और जो Promise किए रहते हैं यानी कि जो वादा किए रहते हैं वो वादा पूरा होता है कि नहीं, और फिर जिसके साथ Promise ये लोग किए रहते हैं उसके साथ क्या होता है, पूरी कहानी जो है ना एकदम ज़बरदस्त अंदाज में मैं आप लोगों को बताऊंगी। आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। ये स्टोरी जो है ना थोड़ा इमोशनल कर देने वाली है, थोड़ा भावुक हो जाने वाले हैं आज के इस वीडियो को देखकर, तो पहले से ही आप लोग तैयार हो जाइए। सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर के जो राइटर हैं यानी कि मुसन्निफ़ Jilani bano के बारे में समझेंगे, उसके बाद से मैं ये पूरी कहानी बताऊंगी, ठीक है ना। थोड़ा लाइफ में भावुक भी होना ज़रूरी है, तो इस वीडियो को देखने के बाद, मतलब इस चैप्टर को पढ़ने के बाद थोड़ा सा आप भी भावुक हो जाने वाले हैं, ठीक है। तो पहले से ही तैयार हो जाइए। सबसे पहले हम लोग Jilani bano के बारे में समझ लेते हैं और फिर हम Promise नाम का जो अफसाना है ये मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से बताऊंगी। तो Jilani bano Promise नाम के अफसाना के अफसाना निगार है, यानी कि कहानीकार है। इस कहानी की कहानीकार कौन है, मुसन्निफ़ लेखक कौन है, तो वह है Jilani bano. Jilani bano की पैदाइश हुई थी चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को बदायूं में, जो कि यूपी में है। ये यूपी के यानी कि उत्तर प्रदेश के बदायूं में चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को Jilani bano की पैदाइश हुई थी। याद रखिएगा, यहाँ से ऑब्जेक्टिव बहुत बार पूछा गया है, मतलब कि हर साल रिपीट होने वाला ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि Jilani bano की पैदाइश कहाँ हुई और ऑप्शन में बदायूं दिया रहता है। ये मस्ट फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। तो चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को Jilani bano की पैदाइश हुई थी और इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था अल्लामा हैरत बदायूनी। और अल्लामा हैरत बदायूनी जो थे ना, वो क्या किए, वो हैदराबाद चले गए और हैदराबाद मतलब हमेशा रहने के लिए चले, इसी वजह से ये लोग हैदराबादी हो गए, ठीक है ना। अल्लामा हैरत बदायूनी यानी कि Jilani bano के जो वालिद थे यानी कि पिताजी, वो उर्दू और फ़ारसी के बहुत बड़े शायर भी थे और एक तरह से आलिम दीन भी थे। ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा गया था कि Jilani bano के वालिद अल्लामा हैरत बदायूनी उर्दू और फ़ारसी के शायर के अलावा और क्या थे, तो ऑप्शन में दिया रहेगा आलिम दीन, धीरे से टिक कर दीजिएगा। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये मैं आप लोगों को साथ में बताते चल रही हूँ, ताकि वो पॉइंट आप लोगों को माइंड में फिट रहे, आप लोगों के ध्यान में ये रहे कि हाँ यहाँ से इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो वीडियो को कंप्लीट आप लोगों को इसी तरह देखते रह रहे हैं और अंत तक बने रहना है, ठीक है। वीडियो को बीच में स्किप नहीं करना है और हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनना है, समझना है। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है आप लोगों को। देखिए आप लोग शेयर बहुत कम कर रहे हैं, ये बहुत गलत बात है। जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई हैं या फिर रिश्तेदार हैं, जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ये सब ज़रूर करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Jilani bano की तालीम की अगर बात की जाए तो ये एमए तक पढ़ाई की थी, यानी कि इनको शक, ये शिक्षा कहाँ तक हासिल की थी तो एमए तक, ठीक है। और शायरी में ये सबा बदायूनी, यानी कि स्टार्टिंग में ये जब ये शेर व शायरी करती थी तो सबा बदायूनी के नाम से करती थी, ठीक है। और इनको शौक़ था मौसीकी और मसूरी का। याद रखिएगा ये क्वेश्चन हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में पूछ दे, हालांकि पूछा तो नहीं गया है लेकिन याद रखना है। और भले ही इनको शौक़ था मौसीकी और मसूरी, मतलब कि आप यूँ कह सकते हैं म्यूज़िक का इनको शौक़ था, लेकिन मशहूर हुई किस फील्ड में, तो अफसाना निगारी और नाविल निगारी की फील्ड में, ठीक है ना। तो अफसाना निगारी और नाविल निगार, अफसाना निगार और नाविल निगार के तौर पर Jilani bano, Jilani bano जो है ना वो मशहूर हुई। उसके बाद से मतलब कि अफसाना निगारी ये तो लिखती थी और ख़ास तौर से ज़्यादातर ये अफसाना निगारी में ही फेमस हुई थी और नाविल भी लिखा करती थी, इसी वजह से नाविल निगारी में भी इनका नाम आता है। तो दोनों पॉइंट याद रखना है, अफसाना निगारी और नाविल निगारी दोनों में काफ़ी मशहूर और मकबूल है Jilani bano. उन्नीस सौ उनसठ में इनकी शादी डॉक्टर अनवर से हुई थी और इनके कुछ नाविलों का नाम यहाँ पर दिया गया है। दो नाविल का नाम है, एक है ईवान गज़ल और दूसरा है बारिश संग। ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है और नहीं तो ऑब्जेक्टिव में नहीं पूछेगा तो सब्जेक्टिव में पूछेगा कि Jilani bano के किसी दो नाविल का नाम लिखिए, ठीक है। और आप लोगों को दो नाविल का नाम बताना होगा, पहला का नाम है ईवान गज़ल और दूसरा का है नाम बारिश संग। नहीं तो ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है कि Jilani bano के नाविल का नाम है और ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा और चारों ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन में इन दोनों नाविल में से कोई एक नाम दिया रहेगा, ठीक है। तो उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा। Jilani bano के दो नाविल्ट का भी नाम दिया गया है, नगमे का सफ़र, जुगनू और सितारे। ये दोनों जो है ना Jilani bano का लिखा हुआ नाविल्ट है, ठीक है। अफसानवी मजमुए यानी कि कहानी की किताब का नाम है रोशनी के मीनार, नरवान, पराया घर, रात के मुसाफिर, रोज़ का किस्सा, यह कौन हंसा, तरियाक, नई औरत, सच के सिवा, बात फूलों की, ठीक है। तो ये सभी जो है ना अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब है जो कि Jilani bano द्वारा लिखे गए हैं।
ठीक है। इन्होंने कृष्णचंद्र पर एक मोनोग्राफ भी लिखा था और इनको बहुत सारे अवार्ड मिले थे, जैसे कि मोदी गालिब अवार्ड, कुल हिंद कौमी हाली award, Naqush award, Soviet land Nehru award. तो ये सारे अवार्ड इनको मिले थे। मैं आप लोग को पहले ही बोल रही हूँ कि अफसाना निगारी और नावल निगारी में काफ़ी मशहूर और मकबूल थी और ये सारे अवार्ड इनको इनके आप यूँ कह सकते हैं कर्म पर ही मिले हैं, ठीक है। तो ये सारे अवार्ड से इनको नवाजा गया है। क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से भी पूछा जाता है कि जिलानी बानो को कौन सा अवार्ड मिला, ठीक है। ऑप्शन में मोदी गालिब अवार्ड भी देगा, कुल हिंद कौमी हाली अवार्ड भी देगा, नकूश अवार्ड भी देगा और लास्ट डी ऑप्शन में इनमें से सभी देगा, ठीक है। तो इनमें से सभी टिक कर दीजिएगा, यानी कि ये सारे अवार्ड जो है ना जिलानी बानो को मिले थे, ठीक है। अब ज़रा बात कर लेते हैं, यहाँ तक तो हो गया जिलानी बानो के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट जो आप लोगों के बुक में दिया गया था, बस इतना ही बताया गया है जिलानी बानो के बारे में। जो भी बताया गया था इनके बारे में डिटेल्स वो बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ और सारा पॉइंट मैं आप लोगों को बता ही दी। तो जिलानी बानो के बारे में तो समझ गए। अब चलिए हम लोग समझते हैं Promise नाम का अफसाना यानी कि कहानी। आखिर कहानी में बताया क्या गया है और आखिर ये जो है ना कहानी इतना इमोशनल भावुक कर देने वाली क्यों है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं। Promise नाम का ये जो अफसाना है इसका मरकज़ी किरदार यानी कि इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है वो अम्मू रहती है। अम्मू नाम की एक औरत रहती है, ठीक है। और इसके चार बेटे रहते हैं, रशीद, जमशीद, खुर्शीद और हमीद। ये चारों बेटे थे। अम्मू के जो शौहर थे वो वकील रहते हैं, ठीक है। और क्योंकि वकील रहते हैं तो पैसे वाले तो होंगे, तो इनके अम्मू और उनके शौहर के पास ढेर सारी ज़मीन जायदाद थी, पैसे की कोई कमी नहीं थी। तो इसी वजह से ये लोग चाहते थे कि इनके जो चारों बेटे हैं वो पढ़ लिख कर कुछ बन जाए। तो अम्मू और उनके शौहर ने अपने चारों बेटों को पढ़ाने के लिए अपनी पूरी ज़मीन जायदाद बेच दी, ठीक है, पूरा पैसा लगा दिया। रशीद जो है ना वो अमेरिका में इंजीनियर बन गया पढ़ लिख कर, जमशेद जो है वो न्यूयॉर्क में इंजीनियर बन गया, खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर बन गया। और जो सबसे छोटा बेटा था हमीद, इसको पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता था, इसको स्कूल भेजा जाता था तो स्कूल से बाहर निकाल कर जाकर कहीं राजनीति में भाषण दिया करता था, ठीक है। और एक दिन क्या हुआ कि हमीद किसी अपोजिट पार्टी के किसी मेंबर को किसी मेंबर को मार डाला, यानी कि मर्डर कर डाला, ठीक है। तो जब ये मर्डर कर दिया तो इसको गिरफ़्तार कर लिया गया, ठीक है, चला गया ये जेल में। और उसके बाद से तो इसके भाग ही खुल गए। जिस पार्टी से इससे ये बिलोंग करता था उस पा, वो पार्टी ने उसे छुड़वा दिया और फिर इसने एक पार्टी ज्वाइन कर लिया, इसको टिकट मिल गया और फिर उसके बाद से ये इलेक्शन लड़ा। और क्योंकि ये मर्डर कर चुका था तो इसके खौफ से सभी लोग वोट इसको दे दिए, ठीक है। और इस वजह से क्या हुआ, ये जीत भी गया और एक मंत्री भी बन गया। तो याद रखिएगा ये भारत में मिनिस्टर था, ठीक है। हमीद जो था वो भारत में मिनिस्टर था, याद रखना है। तो चारों बेटों की अपनी अपनी लाइफ हो गई, ठीक है, अपने ज़िंदगी में कुछ बन गए, ठीक है। और ख़ास तौर से हमीद जो है ना, हमीद क्योंकि एक तरह से ये आप यूँ कह सकते हैं कि मर्डर किया था। इस वजह से हमीद के वजह से जो है ना अम्मू और उनके शौहर यानी कि इसके जो वालिद और वालिदा थे वो खुश नहीं थे, क्योंकि वो जानते थे कि हमीद जो इलेक्शन जीता है वो डर के वजह से जीता है, मतलब लोगों के अंदर हमीद के लिए खौफ है, ठीक है, हमीद के प्रति खौफ है, इस वजह से लोगों ने जो है ना वोट दे दिया है इसको। क्योंकि इसके जितने भी दोस्त थे, इसका हमीद का जितना भी फील्ड था ना, आप यूँ कह सकते हैं इसके जितने भी दोस्त थे वो डराते धमकाते थे, ठीक है ना, कि लोगों को वोट देने के लिए डराते धमकाते थे और ऑलरेडी ये मर्डर कर चुका था तो लोग डरते भी थे, इस वजह से इसको वोट इसी कारण से मिला था, ठीक है। तो जब हमीद मिनिस्टर बन गया तो फूल को फूलों की माला पहने हुए घर आया तो उसके जो वालिद थे यानी कि पिताजी वो खुश नहीं थे और हालांकि उसी वक्त उनका इंतकाल भी हो गया था, यानी कि अम्मो अम्मो के शौहर का इंतकाल हो गया। अब यहाँ पर अम्मो जो है ना अपने घर में अकेली बच गई। अब भारत में आप यूँ कह सकते हैं दिल्ली में जाकर जो है ना हमीद रहने लगा अपने वाइफ के साथ। और उसी तरह जितने भी बेटे थे अम्मो के, जैसे कि मान लीजिए रशीद है, ये अमेरिका में इंजीनियर बन गया था तो इसकी शादी हो गई थी तो ये अपने बाल बीवी बच्चों के साथ अमेरिका जाकर रहने लगा और अमेरिका में ही अपने फैमिली को लेकर चला गया और वहीं पर कमाता था और खाता था। उसी तरीके से जमशेद भी जो था वो भी न्यूयॉर्क में इंजीनियर बन गया और ये भी अपने बाल बीवी बच्चों को अपने साथ लेकर न्यूयॉर्क में ही चला गया। और उसी तरह खुर्शीद भी था, ये शिकागो में डॉक्टर था तो ये भी अपने बाल बीवी बच्चों के साथ शिकागो में ही जाकर रहने लगा, वहीं पर अपने फैमिली को रखने लगा। तीनों बेटे तो चले गए, ठीक है। और रशीद ये अमेरिका में इंजीनियर, जमशेद न्यूयॉर्क में इंजीनियर, खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर। इनकी बीवियाँ ऐसी थी जो कि भारत की गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसी वजह से ये लोग जहाँ काम करते थे, जहाँ इनको नौकरी मिली थी, वहीं पर लेकर बस गए अपने फैमिली को। अब बात करें ज़रा हमीद की। हमीद भारत में मिनिस्टर था और अम्मो घर में अकेली बच गई थी क्योंकि इनके शौहर का इंतकाल भी हो गया था। तो हमीद जो है वो बोला कि चलिए हमारे साथ दिल्ली में ही रहिए, जहाँ पर मैं जो है ना मिनिस्टर बना हुआ वहीं पर रहिए, आप मिनिस्टर की माँ की तरह वहाँ पर राज कीजिएगा, ठीक है ना। तो हमीद जो है अपनी माँ को लेकर चला गया अपने साथ जहाँ पर वो मिनिस्टर था, दिल्ली में लेकर चला गया। लेकिन अम्मो जो थी वो हमेशा दिन भर मतलब अपने काम में लगी रहती थी, जितने भी घर में नौकर थे उनसे हर चीज़ का आप यूँ कह सकते हैं मोल आ, पूछने वाला जो पूछताछ होता है ना, तो पूछताछ किया करती थी कि बताओ ये सब क्या हो रहा है, मतलब हर चीज़ का वो आप यूँ कह सकते हैं जायज़ा ले रही थी कि ये तुम ठीक से काम क्यों नहीं कर रहे हो, बर्तन अच्छे से धो, ठीक है। उसके बाद से जो भी काम होता था पैसों की पूछताछ करती थी, हमेशा पूछताछ करती थी। उसके बाद से अचार बना अचार बनाना, पापड़ वगैरह बनाना, यही इनका काम था। तो इस चीज़ को देखकर जो है ना हमीद जो है अपनी मम्मी से परेशान हो गया, अपनी वालिदा से परेशान हो गया कि अम्मी को रहना चाहिए था एक मिनिस्टर की माँ की तरह यानी कि राज करते हुए रहना चाहिए था, लेकिन ये अम्मी देख रहे हैं कि दिन भर में दिन भर कुछ नहीं कर रही हैं, पापड़ बना रही हैं, अचार वगैरह बना रही हैं, लोग क्या सोचेंगे, ठीक है, एक मिनिस्टर की माँ इस तरह रह रही है, ठीक है। ये सोचकर जो है ना हमीद अपने माँ को यानी कि अम्मो को वापस पुराने वाले घर भेज दिया, ठीक है ना। अब बेचारी अम्मी जो है ना पुराने वाले आशियाने में आ गई, अपने पुराने वाले घर में आ गई जहाँ पर कोई नहीं था। इनको चा, इनके चारों बेटे ने मिलकर एक नौकरानी रख दी थी जिसका नाम था ख्वाजा बी। ख्वाजा बी जो थी वही मतलब अम्मो के घर में नौकरानी थी, सारा काम वही करती थी, ठीक है ना। अब बेचारी अम्मो जो है ना घर में अकेली पड़ गई, चारों बेटों तो थे नहीं, मतलब इनके शौहर भी नहीं थे, और चारों बेटों जो थे, चारों बेटे वो अपना जो है ना अलग अलग जगह पर जाकर सेटल हो गए थे अपने फैमिली के साथ। अब ये घर में अकेली थी, सुनसान सा घर हो गया था। इसको बड़ा शौक़ था कि इसके घर में इसके चारों बेटे हों, इनके बेटे, बहू, पोता पोती जो होता है वो हो, और खुशी खुशहाल मतलब ये घर जो है ना एक तरह से सुनसान ना दिखे, इसमें हमेशा चहल पहल हो। लेकिन एक खंडर टाइप का घर बन गया था और अम्मो जो थी वो घर में चुपचाप रहती थी, बाहर से कोई आता भी नहीं था। अगर बाहर बच्चे खेल रहे थे और गेंद अंदर भी चला आता था तो डर से बच्चे अंदर नहीं जाया करते थे। अम्मो का मतलब जो है ना शरीर भी उस तरीके से हो गया था, उनको देखकर डर जाते थे, ठीक है। उधर ही बॉल अंदर छोड़ दिया करते थे। जो दूध वाला आता था वो दूध का जो आप यूँ कह सकते हैं पतीला है या फिर जो भी डब्बा है वो दरवाजे पर ही रख कर चला जाता था और बिल्ली या फिर कुत्ते उसको आकर पी जाया करते थे। पता नहीं कब ऐसा होता था, मतलब कि कब दूध वाला आता था रख कर चला जाता था और कुत्ते बिल्ली जो है ना वो उसको लेकर चले जाते थे, ठीक है ना। तो किसी चीज़ का मतलब कुछ हिसाब नहीं समझ में आ रहा था। अम्मो का जो घर है वो खंडर टाइप का, एक तरह से सुनसान टाइप का बन गया था, ठीक है। और एक तरह से अम्मो की भी तबीयत ख़राब होने लगी थी, ठीक है, क्योंकि अब ये चुपचाप घर में रह रही थी तो अब इनके साथ क्या होगा, शरीर में तरह तरह की बीमारियां होगी। इनके बेटे बहू थे नहीं और खुश रहने से इंसान के शरीर में बीमारियां बहुत कम होती हैं, तो खुश रहने का कोई वजह ही नहीं था इनके पास, ठीक है। काश इनके पास बेटे और बहू रहते, पोते पोतियाँ रहती, तो उनकी बातों में उनके साथ रहकर ये जितना भी दुख दर्द परेशानियां हैं उसको भूल भी जाती, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उनके बेटे बहू पोते पोतियाँ भी नहीं थी, वो भी चले गए थे, अपने अपने लाइफ को वो एंजॉय कर रहे थे। अब ये घर में अकेली बच गई थी। ख्वाजा भी जो है ना वो नौकरानी थी, अम्मो को कुछ भी ज़रूरत होता था तो वो चिल्लाती थी ख्वाजा बी को, लेकिन दो तीन चार बार चिल्लाने के बाद ख्वाजा बी आती थी। ख्वाजा भी जो है ना अम्मो से परेशान हो गई थी, नौकरानी भी उसी तरीके से थी। अम्मो जब नौकरानी को चिल्लाती, पानी की भी ज़रूरत होती या फिर किसी भी चीज़ की ज़रूरत होती, तो ख्वाजा भी जो है ना उनकी नौकरानी वो मन में सोचती थी कि ये बुढ़िया फिर से चिल्लाने लगी, लगता है मुझे अब दूसरी नौकरी ढूंढनी पड़ेगी, इस तरह से हो गया था, ठीक है। और अम्मो के शरीर के अंदर कैंसर का बीमारी था, याद रखिएगा। और इसी तरीके से देखते देखते दो साल हो चुके थे और दो साल में जो है ना अम्मो के शरीर में पूरा जो है कैंसर का मर्ज़ फैल चुका था, ठीक है। और ये एक तरह से बिस्तर पर पड़ी रहती थी हमेशा, पूरी तरीके से कैंसर जो है ना पूरे बदन में फैल चुका था, ठीक है। दो साल हो चुके थे और इनकी जो है ना सीरियस हालत हो गई थी। डॉक्टर जो है ना वो बोल दिया था कि 24 घंटे में अम्मो का इंतकाल हो जाएगा, ठीक है, इनके पास 24 घंटे का वक्त है। तो ख्वाजा भी जो नौकरानी थी वो चारों बेटों के पास एक एक करके कॉल की और बोली कि आपके, आपकी जो अम्मी है डॉक्टर ने जवाब दे दिया है कि 24 घंटे में उनका इंतकाल हो जाएगा, तो आप लोग तुरंत आ जाइए यहाँ पर। तो उनके जितने भी बेटे रहते हैं उनको अपना Promise याद आ जाता है जो कि अम्मो उन लोगों से ली रहती है और ये लोग अपने माँ से यानी कि अम्मो से किए रहते हैं। यानी कि अम्मो जो है ना अपने चारों बेटों से ये Promise ली रहती है कि जब हमारी मौत हो जाएगी ना तो तुम चारों बेटों मिलकर मुझे कांधा देना, ठीक है। तो यही Promise किया गया रहता है। इसी वजह से इस अफसाना यानी कि कहानी का नाम क्या है, Promise है, ठीक है। Promise किससे किया गया है, तो एक माँ से किया गया है। जो चारों बेटे रहते हैं वो मिलकर Promise किए रहते हैं अपनी माँ अम्मो से कि जब आपकी मौत हो जाएगी, आपका इंतकाल हो जाएगा, तो हम चारों बेटे मिलकर आपको कांधा देंगे, जनाजा उठाएंगे हम चारों बेटे मिलकर, ठीक है ना। तो यही Promise किए रहते हैं चारों बेटे अपनी माँ अम्मो से, ठीक है। तो चारों बेटों के पास खबर जाती है और बेटों को याद आ जाता है कि अच्छा अम्मो को कांधा देना है, ठीक है। तो जो चारों बेटे में से तीन बेटे रहते हैं, रशीद, जमशेद, खुर्शीद, क्योंकि ये दूसरे कंट्री में रहते हैं, तो फटाफट जो है ना ये तीनों बेटे दूसरे कंट्री से भारत में आ जाते हैं, यानी कि अम्मो के पास आ जाते हैं, क्योंकि इनको खबर रहती है कि 24 घंटे में अम्मो का इंतकाल हो जाने वाला है। तो तुरंत जो है ना टिकट करके आप यूँ कह सकते हैं कि भारत में आ जाते हैं अपने बीवी के साथ, अपने बच्चों के साथ। और अम्मो के पास जब अम्मो के घर में आ जाते हैं तो अम्मो बेचारी लेटी रहती है, मतलब उसका हाथ और शरीर उतना काम नहीं कर रहा होता है, यहाँ तक कि वो पानी का गिलास उठाती भी थी तो कांपते कांपते उठाती थी और जैसे उठाती तो जो है ना पूरा बिस्तर भींग जाया करता था, ठीक है, यानी कि उनका शरीर सही से काम नहीं करता था, ठीक है। तो हुआ ये कि तीनों बेटे आ गए थे। चौथा बेटा जो हमीद था, जब उसको बोला गया कि तुम भी आ जाओ क्योंकि 24 घंटे में अम्मो का इंतकाल हो जाने वाला है, आ जाओ तुम भी, कांधा देना है, Promise को पूरा करना है। तो हमीद कहता है कि अभी मैं बिज़ी हूँ और जब भी, भी अम्मो का इंतकाल होता है तुम लोग मुझे फ़ोन मतलब कॉल करके बता देना और मैं आ जाऊँगा उसी वक्त, तुरंत आ जाऊँगा अम्मो का कांधा देने के लिए, ठीक है। अभी आप लोग सुनते चलिए।
क्या क्या हो रहा है। तो अम्मो लेटी रहती है, तीनों बेटे आ गए रहते हैं और उनकी बहू भी आ गई रहती है, पोते पोतियाँ भी आ जाते हैं, ठीक है। अम्मो जैसे ही आँख खोलती है तो देखती है कि उसके तीनों बेटे सामने खड़े हैं, उनकी बहुएँ भी हैं और पोते पोतियाँ भी हैं, तो बहुत ज़्यादा खुश होती है, ठीक है। और उसके बाद से पूछती है कि हमीद कहाँ है, तो तीनों बेटे बताते हैं कि हमीद आ रहा है, मतलब वो आप उसका टेंशन नहीं लीजिए, वो रास्ते में ही है। मतलब वो झूठ बोल देते हैं कि हमीद आ रहा है, हालांकि वो आ तो नहीं रहा होता है, वो तो बोला रहता है कि अम्मू का जब भी इंतकाल हो तो आप हमें फ़ोन करके बता दीजिएगा, मैं उसी वक्त आ जाऊंगा, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा खुश होती है। अब जो है वो लोग इंतज़ार करते हैं, तीनों बेटे खड़े रहते हैं, उनकी बहुएँ भी खड़ी रहती हैं, मतलब उनकी वाइफ भी खड़ी रहती हैं और पोते पोतियाँ भी खड़े रहते हैं अम्मो के, ठीक है। वो लोग इंतज़ार करते हैं कि कब अम्मू की मौत हो, कब अम्मू की मौत हो, ठीक है। वो इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे। और बेचारी अम्मू बहुत ज़्यादा खुश थी अपने बेटे बेटी सॉरी अपने बेटे बहू को देखकर और अपने पोते पोतियों को देखकर, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि काश मैं अपने बेटे को, बहू को, अपने पोते पोतियों को कुछ बना कर खिलाऊं। इसको बहुत ज़्यादा मन कर रहा था क्योंकि इसको इसी चीज़ में ज़्यादा मन लगता था। अम्मू को पापड़ वगैरह बनाया करती थी, अचार वगैरह बनाया करती थी, तो इस वजह से इनको इसी चीज़ में मन लगता था, ठीक है। तो काफ़ी खुश थी और शायद यही वजह है कि 24 घंटे में इनका इंतकाल होने के बजाय ये और भी ज़्यादा ठीक होने लगी, यानी कि खुशी के वजह से अपने बेटे को सामने देखी, बहू पोते पोतियों को अपने सामने देखी, तो ये जो खुशी है ना, खुशी के वजह से शायद ये धीरे धीरे ठीक होने लगी, इनका इंतकाल नहीं हुआ। अब तीनों बेटे देखे कि अरे अम्मू की मौत ही नहीं हो रही है, ठीक है। कुछ देर के लिए तो अम्मू बेहोश टाइप का हुई थी, तो इन लोगों को लगा कि अम्मू का अम्मू की मौत हो गई है, तो पूरे शरीर पर वाइट कलर का चादर चढ़ा दिए थे। अगर अम्मू हाथ नहीं हटाती ना, मतलब चादर अपने मुंह से नहीं हटाती, तो ये लोग ये लोग ले जाकर दफना भी देते। सोचिए ये लोग कैसे बेटे थे और बहू थे, ठीक है। तो हुआ ये कि अम्मू जो है चौबीस घंटे में उसका मतलब उनका इंतकाल नहीं हुआ और वो धीरे धीरे ठीक होने लगी। और ये लोग जो है ना, रशीद, जमशेद, खुर्शीद, ये लोग तीन दिन की छुट्टी पर आए थे, तीन दिन का छुट्टी लेकर आए थे भारत में, ठीक है। अब दो दिन हो चुका था, अम्मू का इंतकाल ही नहीं हुआ। अब ये लोग देख रहे हैं कि अम्मू की मौत ही नहीं हो रही है, मर ही नहीं रही है। अब ये क्या किए, ख्वाजा बी को बुलाए धीरे से अपने पास और बोले कि रियाल और डॉलर रुपया वगैरह दिए, ठीक है, मतलब पैसा वगैरह दिए और बोले कि देखो अम्मी की मौत तो नहीं हो रही है, तुम हमें खबर बताते रहना, अम्मी की हालत के बारे में तुम हमें फ़ोन कॉल पे बताते रहना, हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। और उनकी बहू जो है, उनके बेटे जो हैं और पोते पोतियाँ जो हैं वो लोग चले जाते हैं, ठीक है। मतलब ख्वाजा भी जो नौकरानी रहती है उसको कुछ पैसे दे देते हैं, डॉलर वगैरह, रियाल वगैरह और रुपया वगैरह देकर और चले जाते हैं, ठीक है। अब जो है ना ख्वाजा भी जैसे ही रूम के अंदर आती हैं, कमरे के अंदर आती हैं, तो क्या देखती हैं कि अम्मो जो है, अम्मो उनका इंतकाल हो चुका है, वो जो है ना गिर पड़ी हैं। शायद वो अपने बेटे को जाते हुए देख लेती हैं, पैसे देते हुए देख लेती हैं और जो भी बातें करते हैं उनके बेटे ख्वाजा भी यानी कि नौकरानी से, ठीक है, उनकी बातों को शायद ये सुन लेती हैं, ठीक है, और इनको एहसास हो जाता है कि हमारे बेटे जो है ना हमसे बहुत दूर जा चुके हैं, ठीक है, यहाँ पर होते हुए भी मतलब कि वो यहाँ पर हमारे पास होते हुए भी हमारे पास नहीं है, काफ़ी दूर जा चुके हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ का उनको एहसास हो जाता है और वहीं पर उनकी मौत हो जाती है, ठीक है ना। और अम्मी अम्मो जो है वो गिरी पड़ी रहती हैं। ख्वाजा भी देखती हैं कि अम्मो गिरी पड़ी हैं और इनके बेटे तो चले गए, ठीक है, बेटे तो चले गए, अब अब उनको जनाजा मतलब आप यूँ कह सकते हैं कांधा कौन देगा। तो वो क्या की लॉरी के पास फ़ोन मतलब कॉल फ़ोन उठाई और कॉल की, बोली कि यहाँ पर एक डेड बॉडी पड़ी हुई है, लाश पड़ा हुआ है, आप एक लॉरी को भेज दीजिए, ठीक है। और जैसे ही वो कॉल करती है और उसके बाद से लॉरी आ जाती है और इस तरीके से उनके जो चारों बेटे हैं जो Promise किए रहते हैं अपनी अम्मों से यानी कि अपनी माँ से Promise किए रहते हैं कांधा देने की, वो Promise टूट जाता है, वो वादा टूट जाता है, वो वादा पूरा नहीं हो पाता है और इस तरह अम्मो का इंतकाल हो जाता है ऐसे हालात में जहाँ पर उनके अपने बेटों का भी साथ नहीं मिलता है, ठीक है ना, यानी कि वो वादा टूट जाता है, वो Promise टूट जाता है। इसी वजह से इस कहानी का नाम क्या रखा गया है, Promise रखा गया है, ठीक है। Promise टूट जाने की वजह से वहाँ पर अम्मो का इंतकाल हो जाता है और इस तरह उनके बेटे जो है ना उनको कांधा देने के बजाय एक लॉरी आती है और डेड बॉडी उठाकर लेकर चली जाती है, ठीक है ना। और फाइनली यहाँ पर कहानी का दी एंड हो जाता है। I hope आप लोगों को ये पूरी कहानी समझ में आई होगी और इस कहानी से आपको सीख क्या मिलती है। यहाँ पर हम लोगों को ये सीख मिलती है कि सिर्फ डिग्री ले लेना ज़रूरी नहीं है, डिग्री हासिल कर लेने से कुछ नहीं होता है, उसके साथ साथ शिक्षित होना भी ज़रूरी है। यहाँ पर अम्मो के चारों बेटे जो थे उनके पास तो बड़ी बड़ी डिग्रियाँ थीं, ठीक है, बड़े बड़े इंजीनियर, डॉक्टर और मिनिस्टर थे, लेकिन क्या फ़ायदा इतने बड़े बड़े इंजीनियर, डॉक्टर और मिनिस्टर होने का जबकि ये अपनी माँ को ही नहीं बचा सके, ठीक है, और अपनी माँ के दुख दर्द तकलीफ़ को नहीं समझ सके, ठीक है। तो शिक्षित होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली कहानी का दी एंड हो गया और चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। राइटर के बारे में भी समझ लीजिए, समझ लिए हम लोग, और पूरी कहानी भी मैं आप लोगों को एकदम शॉर्टकट में आप यूँ कह सकते हैं कि ज़्यादा लंबा भी नहीं हुआ और शॉर्टकट में मैं आप लोगों को पूरी कहानी बता दी, ठीक है। तो यहाँ पर पूर्ण रूप से चैप्टर नंबर एट कंप्लीट हो गया। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।